नमस्कार दोस्तों, तिरछी टांग वाली किरण जौहराबाई अब एक और nepo कीड़े को लॉन्च करने की तैयारी कर चुकी है और इस बार लॉन्च होने वाला nepo कीड़ा है फ्लॉप एक्टर सैफ अली खान का बेटा इब्राहिम अली खान। खुद सैफ अली खान एक nepo कीड़ा है और उसका रिजल्ट ये है कि इसने पिछले 22 साल में अपने दम पर सिर्फ एक हिट और एक एवरेज मूवी दी है, बाकी सारी फिल्में इसकी घटिया और डिजास्टर हैं। यानी मेरी जितनी उम्र के इंसानों का सारा बचपन, उनकी टीनेज और जवानी के भी कुछ साल इसने जो है अपनी घटिया फिल्मों से बर्बाद कर दिए। अब हमारी आने वाली जनरेशन के बचपने और टीनेज को खाने के लिए इसका बेटा फिल्मों में लॉन्च हो रहा है। इसकी एक बेटी पहले से ही हमें टॉर्चर करने का काम कर रही है। और ये किरण जौहराबाई, Kiran mausi, इसे कोई ढंग का एक्टर कभी मिलता ही नहीं है क्या? जिसको लॉन्च करेगी गोबर को ही लॉन्च करेगी, जब भी मुंह मारेगी उल्टा नाली में ही मुंह मारेगी। बस बड़े-बड़े एक्टर्स के नाम पर उनको भुनाने के लिए उनके खच्चर औलाद को स्टार किड बोल के जनता पर थोप देती है। और देश की जनता भी जो है, खासकर युवा, इनके जाल में किसी ना किसी वजह से फंसी जाते हैं। इनको बिना कुछ करे धरे सोशल मीडिया पर आज का ज़्यादातर यूथ आंख बंद करके फॉलो करने लगता है, बिना ये सोचे कि इन्हें फॉलो करने से उन्हें सीखने को क्या मिलेगा। लेकिन कुछ लोगों को बस फॉलो करने से मतलब होता है, जबकि इनमें आधे ऐसे होते हैं कि जिनको पता ही नहीं होता है कि हमने किसको फॉलो कर लिया, किसको नहीं कर लिया। लेकिन इसका सीधा असर पड़ता है इन nepo कीड़ों पर। अपने लाखों करोड़ों फॉलोअर्स की वजह से ये अपने आप को भगवान समझने लगते हैं। किरण तिरछीबाई इब्राहिम अली खान की जो मूवी है उसको बड़े स्केल पर बनाने की तैयारी कर रही है। इसमें काजोल भी जो है लीड रोल प्ले करने वाली है। फिल्म की ऑडियंस को बढ़ाने के लिए इसमें साउथ के एक बड़े नाम को शामिल किया गया है। फिल्म में पृथ्वीराज सुकुमारन को कास्ट किया गया है। पृथ्वीराज सुकुमारन साउथ में एक बड़ा नाम है। वो एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, सिंगर और डिस्ट्रीब्यूटर भी है। पृथ्वीराज ने ना सिर्फ जो है मलयालम में बहुत अच्छा काम किया है, बल्कि तमिल और तेलुगु के साथ में उसने दो तीन हिंदी फिल्मों में भी काम कर रखा है। अब पृथ्वीराज को इब्राहिम की फिल्म में कास्ट किया गया है, जिसमें काजोल और पृथ्वीराज एक दूसरे के अपोजिट होंगे। अब देखना होगा कि ये इब्राहिम भी अपने बाप की तरह टॉर्चर करेगा या कुछ एक्टिंग भी करके दिखाएगा। वैसे इब्राहिम अभी से काफ़ी फेमस है। आए दिन वो नशे में धुत होकर पार्टियां करता रहता है, यानी पूत के पांव पालने में ही दिखाई देने शुरू हो चुके हैं। जो अय्याशी अभी थोड़ी बहुत देखी जा रही है या थोड़ी बहुत छिपी हुई है, वो आने वाले समय में आपको अपने चरम पर दिखेगी। वैसे इब्राहिम तो कथित रूप से सफ़ेद पाउडर चाटने वाली गैंग का हिस्सा है, तो इससे और ज़्यादा क्या ही उम्मीद की जा सकती है। आने वाले समय में इसका जो सफ़ेद पाउडर है वो और भी ज़्यादा बढ़ता चला जाएगा।